दोस्तों wordpress editor से रिलेटेड फिर से एक नया वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आज हम बात करेंगे कैसे आप wordpress editor के अंदर CONTENT IMAGE, FEATURE IMAGE डाल सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर मैं इस पोस्ट को ओपन करता हूँ तो कुछ यूजर का कहना होता है कि हम WordPress अभी भी सीख ही रहे हैं और हमें यहाँ पर इमेजेस इंसर्ट कराना है, हमें नहीं आता है। तो आज हम बताएंगे आपको CONTENT IMAGE कैसे डालते हैं, FEATURE IMAGES कैसे डालते हैं पोस्ट के अंदर। दोस्तों यदि WordPress के आप नए यूजर हैं, अभी भी WordPress सीख ही रहे हैं, WordPress पोस्ट के अंदर इमेजेस डालने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi। तो WordPress के अंदर दो तरीके से आप इमेजेस इंसर्ट करा सकते हैं। पहला आप CONTENT IMAGE, दूसरा FEATURE IMAGES। सबसे पहले मैं आपको FEATURE IMAGES की बात बता देता हूँ। सिंपल से हम साइट को ओपन करते हैं तो नीचे आएंगे दोस्तों, तो आपने कभी किसी WEBSITE ब्लॉग पर देखा होगा कि कंटेंट से पहले इमेजेस आती है। जैसे ही इमेजेस पे क्लिक करते हैं कंटेंट हम पढ़ सकते हैं पूरी डिटेल में, है ना। कुछ रिलेटिव पेज होते हैं जो थंबनेल की तरह दिखते हैं, ठीक है, उसे ही FEATURE IMAGES बोला जाता है, ठीक है। कुछ साइड में इमेजेस रहती हैं बहुत सी, है ना। जैसे कि मैं यहाँ पर एक WEBSITE को ओपन करता हूँ, basiccomputerhindi, तो इस तरह का लेआउट होता है। तो यहाँ पर इमेजेस आ रही हैं, इनको ही FEATURE IMAGE बोला जाता है। ये मेन इमेजेस होती है कंटेंट की। एंड किसी भी इमेजेस पे क्लिक करेंगे आप तो कंटेंट खुल जाएगा। नीचे आएंगे दोस्तों तो इससे रिलेटेड भी कोई कंटेंट है तो उसकी भी इमेजेस यहाँ आ जाएंगी। जैसे क्लिक करेंगे पहुँच जाएंगे। FEATURE IMAGE डालनी है आपको अपनी ब्लॉग पोस्ट के अंदर, तो आपको नीचे आना है यहाँ पर लेफ्ट साइड में, एंड यहाँ पर मिलेगा आपको FEATURE IMAGES का ऑप्शन। सिंपल सा आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर आपकी मीडिया लाइब्रेरी में FEATURE IMAGES हैं तो आप सिलेक्ट कर लीजिए, अगर नहीं है तो आप अपलोड फाइल्स पर क्लिक करेंगे एंड सिलेक्ट फाइल पर क्लिक करेंगे और जहाँ भी लोकेशन पे आपकी इमेजेस है उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मेरे पास एक इमेजेस है सैंपल की, इसको ले लेते हैं, ओपन पर क्लिक कर देते हैं। एंड दोस्तों जब भी इमेजेस डालें तो आपको ऑल टैग ज़रूर डाल लेना है। ऑल टैग SEO के लिए बहुत अच्छा रहता है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइज की नज़र से देखा जाए तो ऑल टैग हर इमेजेस में होना चाहिए। इससे क्या होता है, कभी गूगल में जो कीवर्ड सर्च हो रहे हो उसके हिसाब से इमेजेस भी रैंक करने लगती है, इमेजेस भी टॉप में आने लगती है, ठीक है। तो आप ऑल टैग डाल देंगे जो भी डालना है आपको। जैसे कि मैं डाल देता हूँ प्रैक्टिस के तौर पर, सेट इमेजेस पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ इमेजेस आ गए, है ना। एंड यहाँ पर प्रीव्यू देखेंगे आप तो इस तरह से आपकी FEATURE IMAGE दिखाई देगी, है ना। अब FEATURE IMAGES का आप क्या साइज रखते हैं अपने ब्लॉग या WEBSITE के अंदर, वो आपको तय करना है। मेरा दोस्त एक सजेस्ट है कि आप एक साइज़ रखें, जो भी आप रखें। इससे क्या होगा, एक साइज़ होगा तो सारी इमेजेस एक्यूरेट बिल्कुल सीक्वेंस से दिखेंगे, ठीक है, छोटी बड़ी नहीं दिखेंगी। इससे थीम में भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप एक साइज़ की इमेज चला के चलेंगे ठीक ही रहेगा, ब्लॉग अच्छा दिखेगा, ठीक। अगर आप एक इमेज का साइज चलाते रहेंगे तो जो ब्लॉग का लेआउट है, साइट का लेआउट काफ़ी अच्छा रहेगा।
अगर आप ऐसा नहीं करते तो लेआउट छोटा बड़ा रहेगा, उसका साइज और इमेजेस भी प्रॉब्लम आएगी। जैसे कि हमने इस WEBSITE पर इमेजेस का जो लेआउट है बिल्कुल एक सा है, उसमें हमने एक ही साइज़ की इमेज चलाई है, तीन सौ छः सौ पिक्सल्स की, है ना। देखिए बिल्कुल एक्यूरेट, एक भी इमेज छोटा बड़ा नहीं हो रहा। एंड दोस्तों हम आएंगे, अब दोस्तों यहाँ पर FEATURE IMAGE हमने आपको बता दिया। अब आती है कंटेंट की। कंटेंट के बीच में हमें इमेजेस लगाना है, वो कैसे लगाएंगे, क्योंकि हम जब लिखते हैं तो उससे रिलेटेड कुछ इमेजेस भी होती है ना, जैसे कि आप जानते हो। तो आपको कहीं पे भी इमेजेस लगानी है, कंटेंट इमेज सिंपल से पहले एंटर कर लेना है कर्सर रखकर, एंड यहाँ पर प्लस का आइकन इस पर क्लिक करेंगे, एंड यहाँ पर इमेजेस अगर नहीं है तो ब्राउज ऑल पर क्लिक करेंगे आप, अगर है तो सिंपल से इस पर क्लिक कर देंगे। चलिए इमेजेस का है, एंड यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, upload, media library and insert from URL. अगर आपकी मीडिया लाइब्रेरी में है तो यहाँ से आप इमेजेस डाल सकते हैं, ठीक है। एंड अगर नहीं है आपके पास वो इमेजेस तो आप अपलोड फाइल्स पर क्लिक करके अपलोड कर सकते हैं। दोस्तों इंसर्ट फ्रॉम यूआरएल, यूआरएल के थ्रू भी आप इमेजेस को इंसर्ट करा सकते हैं WordPress के अंदर, ठीक है। तो हमारी डेस्कटॉप के अंदर यानी कंप्यूटर लैपटॉप के अंदर इमेजेस है वो हम डालेंगे। अपलोड फाइल्स पर क्लिक करेंगे, सिलेक्ट फाइल्स, यहाँ से हम कोई भी इमेजेस को सिलेक्ट करते हैं तो हमारी डाउनलोड में इमेज। एंड यहाँ पे आपको ऑल टैग डाल देना। ऑल टैग जो भी आप डालने हैं आप डाल दीजिए, लेकिन मैं प्रैक्टिस के तौर पे कुछ भी ले लेता हूँ एंड सिलेक्ट पर क्लिक करता हूँ। सिलेक्ट पर क्लिक करने के बाद देखिए इमेजेस ये डल चुकी है। अब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से क्रॉप का भी आइकन आ रहा है। क्रॉप अगर करना है तो इमेजेस आप क्रॉप कर सकते हैं। जो भी आपको रखना है, जो भी आपको जिस तरह की इमेज रखनी है यहाँ से आप कर सकते हैं। एंड इस पर फिर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिंक आए, लिंक अगर करना है तो आप लिंक रख सकते हैं। एंड यहाँ पर अलाइन है, आपको लेफ्ट रखना है सेंटर रखना है, आप इमेजेस को अपने हिसाब से यहाँ सेट कर सकते हैं। देखिए है ना, इसको नन कर देते हैं। एंड आपको इमेजेस रिप्लेस करना है तो रिप्लेस कर सकते हैं यहाँ से आप। आ, कोई भी इमेजेस आपने गलती से ऐड कर लिए तो आप यहाँ से रिप्लेस कर सकते हैं। अपलोड फाइल्स पर क्लिक करेंगे, इमेजेस अपने आप रिप्लेस हो जाएगी, बस आपको इमेजेस को अपलोड करना है। एंड यहाँ पर आपको इफेक्ट देखने को मिलेंगे। अगर आपको इफेक्ट डालना है अपनी इमेजेस में तो इस तरह से आप इफेक्ट डाल सकते हैं। देखिए शेडो डालना है तो शेडो भी आपको देखने को मिलेंगे, ये देखिए है ना। एंड यहाँ पर शेडो शेडो चाहिए तो आप शेडो भी रख सकते हैं, ठीक है। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि मुझे कैसा चाहिए यहाँ पर इमेजेस का इफेक्ट वगैरह, तो आप अपने हिसाब से यहाँ से डाल सकते हैं। एंड दोस्तों इमेजेस का जो डिज़ाइन है आप रेक्टेंगल के सर्कल में रखना चाहे तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, सर्कल में आ जाएगा।
ठीक है, ये आप पर डिपेंड करता है आपको इमेजेस किस तरह रखनी है। अब दोस्तों इमेजेस आपको नीचे खिसकानी है तो ये ऐसे नहीं खिसकेगी, आपको सिंपल से इस पर क्लिक करना है। आप चाह रहे नीचे वाले पैराग्राफ में आया इमेजेस, उसके लिए दोस्तों दो एरो बने ऊपर और नीचे। नीचे करना है तो इस एरो पर क्लिक करेंगे, ये नीचे जाएगी इमेज। अगर आप इस एरो पर क्लिक करेंगे आपकी इमेजेस ऊपर चली जाएगी। ठीक है, तो आपको ऊपर नीचे करना है तो इन एरो की हेल्प लेनी होगी। को इफेक्ट देना है या किस तरह पोजीशन में रखना है वो आपको तय करना है कि इमेजेस में किस तरह अपने कंटेंट के बीच में रखना है। ठीक है, आप कितनी भी इमेजेस इसके अंदर ऐड कर सकते हैं अपने कंटेंट के अंदर। feature image एक ही रहेगी, ये आपको देखना है कि feature image हमें कौन सी रखनी है। ठीक है, तो इस तरह से आप WordPress के अंदर इमेजेस ऐड कर सकते हैं, feature images एंड यहाँ पर कंटेंट इमेज है उसमें इफेक्ट दे सकते हैं, लेफ्ट राइट सेंटर ऊपर नीचे, इस तरह आपको सेट करना है, वो भी आपको ऑप्शन WordPress प्रोवाइड कराता है। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। इसी तरह की और हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Friend, thanks and bye bye.